ओम शांति। आज पुनः प्रभु मिलन का दिवस। रोज हम उससे मिलन करते हैं। कोई सारे दिन में कई बार करते हैं और कोई रोज सवेरे करते हैं। जो वंचित हैं, वो आज के दिन को प्रभु मिलन का दिवस बना लें। इसके लिए बहुत आवश्यक होता है अंतर्मुखी होना, ताकि हमारी बुद्धि चारों ओर से सिमट कर एक ही चीज में लग जाए, योगयुक्त होने में लग जाए। जो मौन रख सकते हैं तो अति उत्तम होगा, क्योंकि व्यर्थ बातें नहीं होंगी, न सुनेंगे तो एकाग्रता बहुत अच्छी होगी, क्योंकि इस मिलन का आधार प्योरिटी है, एकाग्रता है, बहुत अच्छा योग अभ्यास है। ये मिलन बहुत सुखदाई है। इसमें हम बाबा से दृष्टि भी लेते हैं, उसका प्यार भी प्राप्त करते हैं, उससे वरदान भी लेते हैं, उसकी शक्तियां भी स्वयं में समाते हैं और बाबा हमें जो स्मृतियां दिलाते हैं उनको लाकर हम अपने को समर्थवान अर्थात बहुत पावरफुल भी बनाते हैं। तो आज सारा ही दिन कुछ बहुत अच्छे अभ्यास करेंगे सभी, ताकि मन एकाग्र रहे, स्थिरता रहे। व्यर्थ से पूरा बच के रहना है। जिसके अंदर व्यर्थ ज़्यादा चलता हो, निगेटिविटी बहुत चलती हो, वे अव्यक्त मूल्यों के कुछ महावाक्य पढ़ लें, दस पंद्रह मिनट इसमें लगा दें। मन को किसी विशेष स्वमान में, किसी विशेष ईश्वरीय नशे में, किसी विशेष खुशी में प्राप्तियों को याद करते हुए लगा लें, तो इन सब बातों से मन एकाग्र हो जाएगा। आज के दिन बाबा सदा ही हमें सर्च लाइट देते रहते हैं। आँख खुलते ही हम पहला संकल्प यही करेंगे, बाबा अपनी सर्च लाइट सारे संसार पर डाल रहे हैं। फील करेंगे उसकी किरणें सारे संसार पर पड़ रही हैं। ऐसा भी विजन बना सकते हैं। ग्लोब है, उसके ऊपर मैं विराजमान हूँ, मेरे ऊपर बाबा की किरणें पड़ रही हैं, ग्लोब में समा रही हैं। इस विजन से बहुत अच्छी योगयुक्त स्थिति होगी। सवेरे ही अपने को खुशी और प्रेम और आनंद के संकल्पों से भर लें। ये बहुत ही अच्छी बात है कि रोज एक बार सवेरे हम अपने को प्रभु प्रेम के सुंदर संकल्पों से भर लिया करें। ये भी एक बहुत सुंदर चार्जिंग है। अच्छे संकल्प, शक्तिशाली संकल्प तो चार्ज हमें करते ही हैं, पर प्रेम के संकल्पों की जो चार्जिंग है वो दूसरे ही ढंग की है। उससे हम शिव बाबा के बहुत समीप पहुँचते हैं, अपने परम पिता के समीप पहुँचते हैं, और जब हमारा उनसे बहुत प्यार होता है तो उनका प्यार कई गुना होकर हम पर बरसने लगता है। भिन्न भिन्न रूपों में उस प्यार में वे हमें वरदान देते हैं, हमारे विघ्न हर लेते हैं, हमारे कष्ट मिटा देते हैं, कभी रोगों को भी समाप्त कर देते हैं, शक्तियां दे देते हैं सहन करने की, ताकि हम सब कुछ सहन कर सकें। तो सवेरे से ही आज ये अभ्यास करते रहेंगे और एक सुंदर संकल्प अपने मन में करेंगे, मेरे जैसा भाग्यवान कोई नहीं कि जब भगवान धरा पर आए तो मैंने उसे पहचाना, उसने मुझे अपना बना लिया, हम दोनों मिल गए, मिलन हो गया। आज भी मिलन का दिन है तो फिर बाबा का आह्वान करेंगे, दो रूपों से करेंगे। एक बार बाप दादा को अपने सामने बुलाएंगे और उसकी उपस्थिति फील करेंगे और देखेंगे कि बाप दादा सामने खड़े दृष्टि दे रहे हैं। उन्होंने अपना वरदानी हाथ मेरे सिर पर रख दिया है और मस्तक पर तिलक लगाकर मुझे कोई वरदान भी दे दिया है, जो आप चाहें ले लेंगे। दूसरी बार आह्वान करेंगे ज्ञान सूर्य का, सर्वशक्तिवान का, और देखेंगे निराकार शिव बाबा सम्मुख आ गए हैं, सामने से उनकी किरणें मुझ पर पड़ रही हैं। ये दोनों अभ्यास अगर शाम तक दस बार हो जाएंगे या घंटे में हर एक बार कर लेंगे तो बहुत ही सुंदर अनुभूति शाम को भी होगी। और शाम को पाँच बजे से और आठ बजे तक के समय को बहुत ही सुंदर स्थिति में बिताएंगे। बाबा के महावाक्य भी सुनेंगे। ओम शांति।